हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है wuchereria bancrofti, जो कि एक filarial worm है। तो दोस्तों, इसकी पिछले क्लास में हमने wuchereria bancrofti का life cycle कंप्लीट किया था। filarial worms जो होते हैं ये एक डिजीज़ कॉज करते हैं, filariasis. फाइलेरिया जिसे elephantiasis या हाथी पाँव भी कहते हैं। ये round worms होते हैं, ये nematode से बिलोंग करते हैं और ये human बींग्स के lymphatic glands में प्रेजेंट होते हैं। साथ ही साथ हमने फिर इसकी मॉर्फोलॉजी देखी थी कि ये इसका स्ट्रक्चर किस तरह का होता है, तो ये बिल्कुल थ्रेड लाइक होते हैं, कलर इनका क्रीमी वाइट होता है और ये सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करते हैं। इट मीन्स मेल और फीमेल आर डिफरेंट। यहाँ पे मैंने माइक्रोफाइलेरी का फिगर बनाया था जो कि इसका लार्वा होता है, और फिर हमने life cycle शुरू किया था। तो इसकी जो पूरी वीडियो है ये आप सभी जा कर के देख लीजिएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो इसका life cycle हमने देखा था कि culex mosquito एक इन्फेक्टेड पर्सन जिसे ऑलरेडी filariasis हो चुका है उसके ब्लड से ये माइक्रोफाइलेरी सक कर लेता है और ये नॉक्टर्नल मॉस्क्यूटोज है। और चूँकि जो माइक्रोफाइलेरी है ये डायर्नल माइग्रेशन शो करते हैं, ये रात के समय स्किन पे आते हैं, तो ये मच्छर रात के समय ही ज़्यादातर माइक्रोफाइलेरी सक करता है। फिर मॉस्क्यूटो के अंदर तीन लार्वल स्टेजेस पास होते हैं और देन ये इन्फेक्टिव जुवेनाइल्स बन जाता है मॉस्क्यूटो में, और ये मॉस्क्यूटो फिर नए human बीइंग को इन्फेक्ट करता है और ये फिर इसके लिम्फेटिक सिस्टम में चले जाते हैं और फिर बीमारी कॉज करते हैं। तो कुछ इस तरह का life cycle हमने देखा था। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है filariasis, ये बीमारी, इस बीमारी के हम pathogenesis और symptoms, इसका क्या टेस्ट होता है, diagnosis क्या है, इसके कैसे बच सकते हैं और इसका treatment क्या है, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने life cycle कंप्लीट किया था और इस बार में हम इसे कंप्लीट करेंगे, इसका सारा pathogenesis, prophylaxis, treatment, diagnosis देखकर। तो चलिए शुरू करते हैं। सो filarial worms जो कि है Wuchereria bancrofti live in the lymphatic system of man. ये हमारे लिम्फेटिक सिस्टम में रहता है और यहाँ पे ये लिम्फ का जो फ्लो है लिम्फ वेसल्स में ये इकट्ठा हो जाता है, जिससे कि वो रास्ता ब्लॉक करना शुरू करता है और इस वजह के filariasis हो जाता है। इट मीन्स जो पार्ट है बॉडी पार्ट वो स्वेल करना शुरू हो जाता है, वो एक जगह पे फूलना शुरू हो जाता है। In which the limbs और other body parts grow to enormous size.
या तो लिम्स होगा, मोस्टली हाइंड लिम्स, पैर या फिर अदर बॉडी पार्ट्स भी फूल जाते हैं। इसका टेस्ट क्या है? Diagnosis. Diagnosis of filariasis involves examination of blood smear for the presence of the larval round worms. तो इसके टेस्ट के लिए हम ब्लड टेस्ट करते हैं और ब्लड में देखते हैं कि कहीं इसका लार्वा तो ब्लड में प्रेजेंट नहीं है, लार्वा यानी कि माइक्रोफाइलेरी। और ये जो ब्लड सैंपल्स है ये best obtained at night because ये जो माइक्रोफाइलेरी है ये रात के समय एक्टिव होते हैं और ये स्किन के वेसल्स में आ जाते हैं, पेरिफेरल वेसल्स में। और दिन के समय, दिन के समय ये डीप सीटेड ब्लड वेसल्स, अंदर के ब्लड वेसल्स की तरफ चले जाते हैं। तो रात के समय ही ये ब्लड सैंपल्स कलेक्ट करना सही होता है। Pathogenesis और इसके symptoms क्या है? So light infection produces no serious symptoms, it causes filarial fever, headache. तो जब ये हल्का फुल्का इन्फेक्शन होता है, जब उतने भारी मात्रा में ये डेवलप हमारे शरीर में नहीं करते हैं तो इनका कोई खासा symptoms नहीं आता है। फीवर और हेडेक इस तरह की चीज़ें आती है जो कि बिल्कुल नॉर्मल सी है। बट जब हैवी इन्फेक्शन हो जाता है देन ये जो filarial worms है इनका एक्यूमुलेशन होता है लिविंग और dead worms eventually blocks the lymphatic vessels and glands resulting immense swelling of affected body parts, that is filariasis. पर जब हैवी इन्फेक्शन हो जाते हैं तो ये एक जगह पे इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं, लिविंग वॉर्म हो या डेड वॉर्म्स हो, ये सारे एक जगह पे इकट्ठा होना शुरू करते हैं और ये lymphatic वेसल्स को ब्लॉक करना शुरू करते हैं, जिससे कि एक जगह पे काफ़ी सारा लिम्फ जो है वो फ्लूइड इकट्ठा होना शुरू होता है और बॉडी पार्ट जो है वो स्वेलिंग उसकी हो जाती है, जिसे filariasis कहते हैं। तो इस तरह से पैर जो है वो फूलना शुरू हो जाता है due to blocking of the lymph vessels. So accumulation of lymph in organs causes them to swell. तो एक जगह पे काफ़ी सारा लिम्फ जब इकट्ठा हो जाता है तो उसे कहते हैं लिम्फेडीमा। तो ये लिम्फ से जुड़ी जितनी बीमारी है, लिम्फेडीमा ये कहाँ होता है ज़्यादातर? लोअर लिम्स यानी कि लेग्स में ज़्यादातर। जिसे फाइलेरिया होता है तो उसका पैर फूल जाता है। मेल्स में scrotum, testis, legs and mammary glands are affected. Mammary glands भी, फीमेल्स में मैमरी ग्लैंड्स भी स्वेल कर जाते हैं।
Inflammations of lymphatic vessels, lymphatic vessels भी है, इसमें भी सूजन आ जाती है, लिम्फेंगाइटिस जिसे बोलते हैं, और lymphatic glands में जब इन्फ्लेमेशन होता है तो लिम्फाडेंटिस। तो लिम्फाडीमा, लिम्फांगाइटिस, लिम्फाडेंटिस, ये सारी चीज़ें जो है लिम्फ से जुड़ी हुई बीमारियाँ filariasis में हो जाती हैं। अब चलिए देखते हैं इसका treatment क्या है। No proper or satisfactory treatment has been invented to eradicate the filarial worms. आज तक कोई भी ऐसा treatment नहीं है जिससे पूरा इसका इलाज हो सके और माइक्रोफाइलेरी को जड़ से ख़त्म किया जा सके। सो, बीमारी का थोड़ा बहुत सिम्टोमेटिक इलाज होता है और इन्फेक्शन को रिड्यूस किया जाता है ताकि ये एक इंसान से दूसरे इंसान में ये बीमारी ना फैल सके। So it may be reduced by eradication of microfilariae from circulation. तो इसके लिए क्या किया जाता है कि जो माइक्रोफाइलेरी है, जो इनका डेवलपमेंट हो जाता है, ब्लड में आने शुरू हो जाते हैं, तो इनको रोकना ताकि ये जो है कोई अनदर मॉस्क्यूटो सक करके किसी को हार्म ना पहुंचाए। तो माइक्रोफाइलेरी को ब्लड में सर्कुलेट करने से रोकने के लिए कुछ कुछ दवाइयाँ हैं। Some drugs are like albendazole, diethyl carbamazine जिसे हेट्राजान कहते हैं। तो ये सारी दवाइयाँ and compounds of antimony and arsenic, ये सारी कुछ कुछ दवाइयाँ हैं जो कि दी जाती है filariasis के treatment के लिए। अब देखते हैं prophylaxis कि क्या प्रिवेंशन है, इसको control कैसे कर सकते हैं हम इस बीमारी को। So the most effective preventive measure is protection from the mosquito bite. इसका एक ही मात्र इलाज है कि मच्छरों से बचा जाए। मच्छरों से बचना ही इसका एकमात्र प्रोटेक्शन हम कर सकते हैं इसी के कारण। तो मच्छरों से बचने के लिए हम मॉस्क्यूटो नेट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, डोर्स एंड विंडो की स्क्रीनिंग करा सकते हैं ताकि मच्छर ना आ पाए। मॉस्क्यूटो रिपेलेंट क्रीम जो होते हैं वो सभी हम अपने शरीर के एक्सपोज्ड पार्ट्स पे लगा सकते हैं। Killing them by fumigation, spraying DDT, जितने भी इंसेक्टिसाइड्स हैं इन सभी चीज़ों को छिड़काव करना। मॉस्क्यूटो जो है पानी में ब्रीड करते हैं, वहीं पे एग ले करते हैं, तो उसका जो ब्रीडिंग प्लेसेस है उसको हटा सकते हैं, जैसे कि टिन कैंस, बकेट जहाँ पे पानी इकट्ठा हो जा रहा है, या फिर प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम हो, नालियाँ जो है वो खुली ना हो, क्लोज हो ड्रेनेज सिस्टम, तो इन सारी चीज़ों से मच्छर से बच सकते हैं। मॉस्क्यूटो का लार्वा इसे भी मार सकते हैं हम लार्विसाइड से।
D D T, B H C, even बहुत सारी ऐसी फिशेज़ होती है जो कि लार्वा को खाती हैं, डक है, ड्रैगन फ्लाइज है, ये सारे मॉस्क्यूटो को मार मारते हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम रख सकते हैं ताकि मच्छरों से बचा जा सके। तो आज हमने इसका symptoms वगैरह देखा है और जिन्होंने life cycle की वीडियो नहीं देखी है वो life cycle की वीडियो जा कर के देख लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। आज हमने इसका symptoms वगैरह कर लिया और prophylaxis treatment कर लिया। तो दोस्तों आज का टॉपिक यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much everyone.